नमस्कार दोस्तों, देखिए मित्रों, आज हम माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की पुस्तकों में सामाजिक विज्ञान में इतिहास के वो कौन कौन से Chapter हैं जो आपको REET के अकॉर्डिंग पढ़ने हैं, वो सब आपको दिखाने वाले हैं, क्योंकि काफी विद्यार्थी लगातार ये चीज पूछ रहे हैं और हालांकि आपको ये हिस्ट्री के Video में बहुत बार ये चीजें बताई है, लेकिन ये थोड़ा अलग सी Video है कि आपको हिस्ट्री की जो आपकी Unit है REET में, उनमें से आपको माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की पुस्तकों में कौन कौन से Chapter पढ़ने हैं। तो बहुत अच्छे से देखिएगा और शुरू से लास्ट तक पूरे Video को अच्छे से देखिए, अच्छे से सुनिए, लाइक करें, शेयर भी करें। देखिए मित्रों, सबसे पहले हम बात करते हैं कि आपके एसएसटी में 60 क्वेश्चन आएंगे, ये आप जानते हैं, और 60 ही अंक है इनके, 12 Unit है ये, जिसमें से हिस्ट्री, Geography और जो संविधान वाला पोर्शन है, Polity वाला, और शिक्षा शास्त्रीय मुद्दे, दो Unit आपकी शिक्षा शास्त्रीय मुद्दों से संबंधित है और बाकी की जो 10 Unit है ये जीके वाले टॉपिक हैं। और एवरेज आपके जो एक Unit में से 5 क्वेश्चन आएंगे, तो 4 हिस्ट्री की Unit है इसमें, तो हिस्ट्री के आपके लगभग कितने क्वेश्चन बैठ गए, 20 क्वेश्चन। तो बहुत बड़ा पोर्शन है एक बहुत, और थोड़ी सी सावधानी से आप पढ़ें तो 20 में से 20 नंबर आप ला सकते हैं। ये मैं आपको पूरे वादे के साथ, पूरे यकीन के साथ कह रहा हूं ये चीज। तो कैसे आपको पढ़ना है, कौन कौन से टॉपिक हैं, सबसे पहले मैं आपको आपका सिलेबस बता दूं। इसमें देखिए, जो इकाई फर्स्ट है, हिस्ट्री वाले कौन कौन से हैं वो बात करें, भारतीय सभ्यता, संस्कृति और समाज। पहला है सिंधु घाटी सभ्यता, वैदिक संस्कृति और फिर भारतीय समाज। इसमें विशेषताएं परिवार, विवाह है, लैंगिक संवेदनशीलता, ग्रामीण जीवन और शहरीकरण। ये तो फर्स्ट Unit का है। तो इसमें 3 टॉपिक हैं आपके, सिंधु घाटी सभ्यता, वैदिक संस्कृति और भारतीय समाज। अब हम बात कर रहे हैं मौर्य तथा गुप्त साम्राज्य और गुप्तोत्तर काल। तो इसमें क्या-क्या पढ़ना है, मौर्य साम्राज्य हो गया, गुप्त साम्राज्य हो गया, और इसके बाद में गुप्त साम्राज्य के जो बाद का काल है, जो अभी 10वीं क्लास में हम पढ़ रहे हैं, 10वीं कक्षा में, तो उसमें गुप्त के बाद का जो समय है, यानी वो छठी शताब्दी ईसा पूर्व जो इसमें हर्ष का भी आ जाएगा, हर्षवर्धन का, इसके अलावा ये पाल वंश, राष्ट्रकूट, ये जितने भी राजवंश हैं ये सब, वो सब भी आपको पढ़ने हैं। गुर्जर प्रतिहार आ जाएंगे, और भी जो राजस्थान के हैं वो सब भी इसमें आ जाएंगे। तो राजनीति, इतिहास और प्रशासन किनका, मौर्य, गुप्त और इनके बाद वालों का। फिर इनका भारतीय संस्कृति में योगदान, पूरा आर्ट कल्चर आपसे पूछ लिया इसने, साहित्य सब कुछ, गुप्त काल की सांस्कृतिक उपलब्धियां, ये सब मौर्य और गुप्त काल में आ गए ये सब, यानी डिटेल में आपको सब पढ़ने हैं। भारत 600 ईसा से 1000 ईस्वी, यानी गुप्तोत्तर काल। गुप्त काल के बाद में हर्षवर्धन का काल आप देखेंगे, इसमें सातवाहन राजवंश हैं वो सब भी देखेंगे जो कि अभी हम पढ़ रहे हैं, शुंग वंश आ जाएंगे, और भी कई टॉपिक हैं। तो छठी शताब्दी से लेकर के और दसवीं शताब्दी तक का जो भारत है, उसमें जितने भी राजवंश हैं, वो आपको पढ़ने हैं। और उसमें रामबाण आपके लिए काम करेगी ये माध्यमिक शिक्षा बोर्ड वाली किताबें, जिनमें शॉर्ट में, समराइज रूप में, एक प्रकार के नोट्स के रूप में आपको सब बता रखा है। इसके बाद है भारत का विश्व से, बाहरी विश्व से भारत का सांस्कृतिक संबंध। तो पिछली बार भी इसमें से क्वेश्चन पूछा था, फर्स्ट ग्रेड में भी इसमें से क्वेश्चन पूछा जाता है, तो ये भी हम देखेंगे। तो इसमें तीन चार टॉपिक हैं, मौर्य है, गुप्त है, गुप्तों के बाद यानी छठी से दसवीं शताब्दी तक का, और इसके बाद में बाहरी विश्व से भारत का सांस्कृतिक संबंध, यानी इसमें कौन सा टॉपिक है जो बेहतर भारत वाले हैं, अभी माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की पुस्तकों से दिखाएंगे आपको। फिर मध्यकाल और आधुनिक काल, भक्ति और सूफी आंदोलन, मुगल राजपूत संबंध, मुगल प्रशासन, इसमें सारा मुगल प्रशासन आ गया, मध्यकालीन समाज, आर्थिक और सांस्कृतिक दशा, भारतीय राज्यों के प्रति ब्रिटिश नीति, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, भारतीय अर्थव्यवस्था पर ब्रिटिश प्रभाव, पुनर्जागरण और सामाजिक सुधार, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन। इसमें खूब सारे टॉपिक हैं। और इसके बाद में लास्ट एक यूनिट है वो राजस्थान से संबंधित है। ये देखिएगा जो दसवीं यूनिट है राजस्थान का इतिहास और संस्कृति, इसमें प्राचीन सभ्यताएं और जनपद, यह आपको पढ़ना है कि राजस्थान की प्राचीन सभ्यताएं कौन कौन सी है। उसमें कालीबंगा, आहड़, बैराठ ये सब आ जाएंगे, जनपद आ जाएंगे, राजस्थान में स्वतंत्रता आंदोलन, फिर राजस्थान का एकीकरण, राजस्थान की विरासत और संस्कृति, ये आर्ट कल्चर वाला टॉपिक है, विरासत और संस्कृति है, किले, महल, मेले, त्योहार, लोक कलाएं, हस्तकलाएं, ये सब आ जाएगा, राजस्थानी साहित्य, पर्यटन और विरासत का संरक्षण। तो ये चार यूनिट है। अब आपको बुक में दिखा रहा हूं कि आपको कौन कौन से टॉपिक पढ़ने हैं। तो ये सिक्स क्लास की पुस्तक है, इसमें कौन कौन सा आपको पढ़ना है। हमारा अतीत बिल्कुल पढ़ना है आपको, वैदिक सभ्यता और संस्कृति बहुत अच्छे से पढ़ने वाले टॉपिक है ये, ये बिल्कुल आपको अच्छे से पढ़ना है। उसके बाद देखिए महाजनपद कालीन भारत और मगध साम्राज्य, इन्होंने लिख नहीं रखा, पर्टिकुलर महाजनपद कालीन नहीं लिख रखा सिलेबस में, लेकिन वो पूछता है, ये कोई अलग नहीं है, ये आपको पढ़ना ही पड़ेगा। जब आप सिंधु घाटी सभ्यता पढ़ लेंगे, वैदिक संस्कृति पढ़ लेंगे 1500 ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व, और उसके बाद में 600 ईसा पूर्व से 322 ईसा पूर्व का काल आता है महाजनपद काल। इसमें मगध साम्राज्य एक बहुत मजबूत साम्राज्य था और मगधों पे 322 ईसा पूर्व से मौर्यों का राज शुरू हो जाता है। तो आप इसको बीच में छोड़ नहीं सकते। लास्ट बार जो लास्ट REET हुआ था उसमें महाजनपद कालीन में से क्वेश्चन पूछा गया था। मैंने आपको बताया भी था, जो आपका अभी एक टेस्ट पेपर लिया था उसमें कि वो क्वेश्चन था कि सोलह महाजन पदों का विवरण कौन से ग्रंथ में मिलता है, तो वो भगवती सूत्र या अंगुत्तर निकाय, उनमें से कोई क्वेश्चन था। तो आप इनको महाजन पद काल को आपको नहीं छोड़ना है, ये भी आपको पढ़ना है। सोलहवां चैप्टर, सत्रहवां चैप्टर, अठारहवां चैप्टर, फिर मौर्य और गुप्तकालीन भारत, ये आपको पढ़ना ही है। प्राचीन भारत की अर्थव्यवस्था, ये टॉपिक आप नहीं छोड़ सकते, आपने पढ़ा है तो हमने देखा है कि उस समय प्राचीन भारत की अर्थव्यवस्था कैसी थी और हमारी सांस्कृतिक विरासत, ये आर्ट कल्चर से संबंधित आपके टॉपिक आ गया। ये भी इन सब में एक मिश्रण है, अलग नहीं है, ये टॉपिक भी आपको पढ़ना पड़ेगा। सिक्स क्लास के अंदर आपको कंप्लीट चैप्टर पढ़ने हैं, आप कोई सा भी चैप्टर आपको इसमें नहीं छोड़ना। तो सिक्स क्लास का मैंने मैराथन वीडियो के नाम से भी एक बना रखा है, मैराथन वीडियो की जो Playlist है उसमें मिल जाएगा, लगभग साढ़े तीन घंटे का है, उसमें ये सारे चैप्टर एक साथ हैं, तो आप अपनी सुविधा अनुसार उसमें भी कोई भी देख लीजिएगा। इसके बाद में आता है सातवीं क्लास की पुस्तक है ये, इसमें इतिहास का क्या है, बृहत्तर भारत। तो मित्रों जो चैप्टर ये था कि बाहरी जो देश हैं उस पे भारत का कैसा संबंध था, भारत की जो संस्कृति है उसका कैसे प्रचार प्रसार हुआ, तो वही ये चैप्टर है, आगे और डिटेल में आएगा नेक्स्ट क्लास में, तो ये भी आपको पढ़ना है। उसके बाद आता है हर्षकालीन व बाद का भारत, तो ये कौन से में आ गया, तो ये है गुप्तोत्तर काल, जो अभी हमारे दसवीं क्लास में चल रहे हैं चैप्टर, उसमें है ये गुप्त के बाद, तो उसमें हर्षकालीन और बाद का भारत, तो ये भी आपको पढ़ना है पूरा चैप्टर। राजस्थान व दिल्ली के सुल्तान, ये इसने पूछ रखा है, ये टॉपिक भी आपको पढ़ना है। राजस्थान के राजवंश और मुगल, ये टॉपिक भी आपने देख लिया। कला और स्थापत्य, ये भी आपको पढ़ना है। भक्ति और सूफी आंदोलन और लोक संस्कृति। सेवंथ क्लास के अंदर भी आपको एक भी चैप्टर नहीं छोड़ना, ये सब भी आपको पढ़ने हैं। और इसका भी मैराथन वीडियो बना रखा है, साढ़े पांच घंटे के आसपास है, उसमें ये सारे चैप्टर लाइन वाइज पढ़ा रखे हैं, वर्ड टू वर्ड, एक एक अक्षर, आप इनको देख लीजिएगा। इसके बाद में आता है मुगल साम्राज्य, ये आठवीं क्लास है अब। मुगल साम्राज्य का पतन और अठारहवीं सदी का भारत, ये भी आपको पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि ये अब आधुनिक जो है इसमें स्टार्ट हो जाएगा मॉडर्न हिस्ट्री, और मॉडर्न हिस्ट्री है तो आपको अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम से पहले का जो कालक्रम है कि मुगल साम्राज्य का पतन होगा 1707 में लगभग, औरंगजेब की मृत्यु के बाद में लगभग समाप्ति है, और अठारहवीं सदी का भारत कैसा है, तो ये चीजें आपस में जुड़ी हुई है, जैसे महाजन पद जुड़ा हुआ है उसी प्रकार से ये चीजें आपके कनेक्ट है। अठारह सौ सत्तावन का स्वतंत्रता संग्राम ये बिल्कुल पढ़ना है, ये तो मेंशन किए हुए टॉपिक आपके। आधुनिक भारत में होने वाले वैचारिक परिवर्तन और समाज सुधार, बिल्कुल आपको पढ़ना है, समाज सुधार का टॉपिक है। भारत की अर्थव्यवस्था पर अंग्रेजी शासन का प्रभाव और ब्रिटिश कालीन भारतीय शासन व्यवस्था, ये दोनों टॉपिक आपके सिलेबस में मेंशन कर रखे हैं, ये भी आपको पढ़ना है। राष्ट्रीय आंदोलन, ये भी आपको पढ़ना होगा।
आजादी के बाद का भारत, यह देखिए आप जब संविधान पढ़ेंगे तभी भी आपको पढ़ना है, तो इसलिए आप इसको हिस्ट्री में पढ़ लीजिए, वो ज्यादा सही है। तो ये टॉपिक भी आप पढ़ लेना। और इसके बाद है हमारे गौरव। तो हमारे गौरव में इन्होंने जिन राजपूत शासकों के आप जैसे बीच में पढ़ते हैं पहले कि राजस्थान के राजवंश, यहाँ के लोक देवी देवता हैं, संत हैं, तो वो सब आप पढ़ेंगे तो वो आपके इसमें आएंगे हमारे गौरव में। तो चाहिए आप उसको पहले इंक्लूड कर लीजिए और चाहिए आप उसको यहाँ इंक्लूड करें, ये टॉपिक भी आपको पढ़ना ही होगा। तो एट्थ क्लास के अंदर भी आपको सारे चैप्टर पढ़ने हैं और इसका भी मैराथन वीडियो बना रखा है, साढ़े पांच घंटे के आसपास है, उसमें एक साथ ये चैप्टर सब इंक्लूड किए गए हैं एक साथ, तो आप उसमें पढ़ सकते हैं। अपनी सुविधा अनुसार कोई भी चैप्टर बीच में देखना चाहें वो भी देख सकते हैं। इसके बाद हम नाइन्थ क्लास की बात करते हैं। तो इसमें देखिए पहला हिस्ट्री के आपके जो हैं ये सात थे इसमें चैप्टर जो हैं आपके। पहला है विश्व की प्राचीन सभ्यताएं। तो इस टॉपिक के अंदर आपकी सिंधु घाटी सभ्यताएं और वो आपको एक प्रकार से उनका रिवीजन हो जाएगा वैदिक संस्कृतिकार। लेकिन जो दूसरी सभ्यताएं हैं, हालांकि वो प्रत्यक्ष रूप से आपके सिलेबस में नहीं है, लेकिन सिंधु सभ्यता का चूंकि व्यापार वगैरह होता था तो आप इसलिए उन टॉपिक को भी साथ में देख सकते हैं। दो तीन बार अगर उसका रिवीजन करेंगे तो वो चीज आपके और अच्छे से क्लियर होगी समझने में। इसके बाद है विश्व के प्रमुख दार्शनिक चिंतन। तो हालांकि इसमें से कोई ऐसा आपके मेंशन किया हुआ नहीं है टॉपिक, अगर आप नहीं भी पढ़ें तो भी चल जाएगा इसमें, तो सेकंड चैप्टर में ऐसी कोई आवश्यकता नहीं है। प्राचीन भारत और विश्व, ये बिल्कुल आपको पढ़ना पड़ेगा, वही हो गए ये जो संस्कृति वगैरह, जो भारत का प्रभाव, सामाजिक सुधार और धार्मिक पुनर्जागरण, ये और डिटेल में है यहाँ पे लास्ट कक्षाओं के बजाय, ये भी आपको पढ़ना पड़ेगा। विश्व की प्रमुख घटनाएं, ये आपके REET में नहीं है, आप इसको छोड़ना चाहें तो बिल्कुल छोड़ सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो सिक्स ये पांचवा है विश्व की प्रमुख घटनाएं, ये आपके सिलेबस में नहीं है। भारत में राष्ट्रीयता, ये फिर से और डीपली है थोड़ा पहले की कक्षाओं के बजाय, वही लगभग चैप्टर के नाम है, थोड़ा और ज्यादा मैटर है। और राजस्थान के गौरव, ये भी आपको पढ़ना है। तो इसमें दो चैप्टर आप छोड़ सकते हैं, दार्शनिक चिंतन वाला और विश्व की प्रमुख घटनाएं, बाकी आपको सब पढ़ना होगा। और इन सब का भी जो है वो मैराथन वीडियो मैंने आज अपलोड कर दिया है, लगभग तेरह घंटे का वीडियो है जिसमें ये सारे चैप्टर कंटिन्यू है लाइन वाइज। तो आपका जो भी सिलेबस में है इसमें एक दो को ये छोड़ करके और बाकी आप पढ़ सकते हैं।
तो मित्रों, इसके बाद में जो है वो दसवीं क्लास की पुस्तक है जो कि अभी हम पढ़ रहे हैं, फर्स्ट चैप्टर पढ़ रहे हैं अभी, पांच पार्ट बना दिए हैं इसके। तो देखिए ये है प्रारंभ से 1206 तक। अब मित्रों इसमें इन्होंने सब कुछ दे दिया और आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये आपको सब कुछ पढ़ना भी है और ये सबसे ज्यादा आपके लिए महत्वपूर्ण साबित होगा। मौर्य काल, गुप्त काल और गुप्तोत्तर काल। गुप्तोत्तर काल का जो महत्वपूर्ण मैटर है वो आपको इस फर्स्ट चैप्टर के अंदर बहुत अच्छे से मिल जाएगा। ये चैप्टर आपको पढ़ना है। उसके बाद आता है संघर्षकालीन भारत। तो इस चैप्टर को भी आप नहीं छोड़ सकते, सब घटनाएं आपस में एक दूसरे से जुड़ी हुई है, ये भी आपको पढ़ना पड़ेगा। इसके बाद में आता है अंग्रेजी साम्राज्य, जो अंग्रेजी साम्राज्य का प्रतिकार और संघर्ष। तो ये मॉडर्न हिस्ट्री के आगे क्रांति वगैरह सभी महत्वपूर्ण नेता वो सब इसमें आ गए, ये भी आपको पढ़ना पड़ेगा। विश्व का इतिहास ये आपका REET में नहीं है, इस चैप्टर को आप छोड़ सकते हैं। तो बाकी जो हैं ये आपको पढ़ने पड़ेंगे, तीन चैप्टर। इसके बाद में देखिएगा जो बारहवीं क्लास की माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की पुस्तक है सामाजिक विज्ञान की, वो आपके भारत के इतिहास से संबंधित है। ग्यारहवीं क्लास की पुस्तक है वो विश्व इतिहास से संबंधित है। तो आपके मुख्य रूप से जो काम की है वो बारहवीं क्लास की पुस्तक है भारत का इतिहास। इसमें देखिएगा आपका जो पहला है ये कोई आपके लिए महत्वपूर्ण नहीं है REET के अकॉर्डिंग। और सेकंड जो है भारतीय इतिहास के स्वर्णिम पृष्ठ, इसमें आपको मौर्य काल, गुप्त काल, हर्षकालीन भारत, ये सबसे महत्वपूर्ण है जो आपको पढ़ने हैं। तो ये टॉपिक को आप मुख्य रूप से पढ़ें। इसके बाद देखिएगा जो बाह्य आक्रमण और आत्मसातीकरण है, तो ये कोई बड़े टॉपिक नहीं है, छोटे-छोटे टॉपिक हैं, ये आपके ज्ञान को बढ़ाएंगे ही, आपको एक दूसरे से चीजें जोड़ के बताएंगे कि किस तरह से आगे से आगे स्टेप बाय स्टेप इतिहास बढ़ता है। तो हालांकि डायरेक्ट आपके सिलेबस में मेंशन किया हुआ नहीं है, आपको ये नहीं भी पढ़े तो कोई बात नहीं, लेकिन मेरे अकॉर्डिंग तो आपको ये वाली चीजें पढ़नी चाहिए। देखिए हिस्ट्री की एक विशेषता है कि हिस्ट्री में जो हर नेक्स्ट घटना है वो पिछली घटना से जुड़ी हुई है, तब जाकर के स्टेप बाय स्टेप हिस्ट्री आगे बढ़ती है। इसको ऐसे आप सीधा काट पीट नहीं सकते कि यहाँ ये कट कर दिया और आप सीधा ये टॉपिक पढ़ लो। तो सिलेबस में भले ही इन्होंने अलग-अलग टॉपिक दे रखे हैं, लेकिन अगर आप कंटिन्यू चाहे इनको डिटेल में नहीं पढ़ें, याद नहीं करें, लेकिन कम से कम रिव्यू एक बार आंखों से जरूर निकालें। अब आता है मुगल आक्रमण, ये आपको पढ़ना पड़ेगा। इसमें थर्ड वाला जो है मुगल आक्रमण, इसमें राणा सांगा, चंद्रसेन, महाराणा प्रताप, दुर्गादास, शिवाजी और पेशवा ये पढ़ना है। तुर्क आक्रमण, पृथ्वीराज चौहान, हमीर, ये सब पढ़ने हैं। और ये भी आपके सिलेबस के अंदर आक्रमण के रूप में भले ही नहीं दे रखे हों, लेकिन आपके टॉपिक के रूप में राजस्थान के राजवंश, इनका संघर्ष, वो सब दे रखा है, तो ये सब भी आपको इसमें पढ़ने हैं। इसके बाद में नेक्स्ट है भारत अठारह सौ सत्तावन की क्रांति वाला टॉपिक, ये आपको पढ़ना है। सामाजिक आंदोलन, ये भी आपको बिल्कुल पढ़ने हैं, ब्रह्म समाज, आर्य समाज और रामकृष्ण मिशन, तो इन टॉपिक को भी आप जरूर देखें। इसके बाद देखिए मित्रों, ये जो टॉपिक है ये इनमें आपकी एक थोड़ी आपको बेनिफिट रहेगा, और बेनिफिट ये है कि आपके मॉडर्न हिस्ट्री में भी ये सब काम आ रहे हैं, और आप जो संविधान वाला पोर्शन है पॉलिटी वाला, उसमें भी आपके ये सब काम में आएंगे। और फिर ये जो स्वाधीनता संग्राम और एकीकरण भी है, तो ये तो आपके टॉपिक में है ही। तो मित्रों ये आपके कंप्लीट हो गए, और ये सब आपको बताने का मेरा उद्देश्य ये है कि आपको जो टॉपिक जितने भी पढ़ा रहे हैं वो आपको पढ़ने हैं, सिवाय तीन चार पांच चैप्टर हैं जिनको आपको छोड़ना है, बाकी सब ये टॉपिक आपको पढ़ने हैं। और इसके साथ ही देखिए आपका जो फर्स्ट यूनिट थी इतिहास वाली, उसमें भारतीय समाज से संबंधित भी एक टॉपिक है। उसमें आप आठवीं क्लास की जो पुस्तक है उसका ये नौवां चैप्टर है, ये भी हम पढ़ लेंगे बाद में, समकालीन भारतीय समाज। तो इसमें विवाह है, परिवार, नातेदारी और लैंगिक अनुपात, ये कई शहरीकरण, ग्रामीण, ये कई चीजें दे रखी हैं। तो ये टॉपिक आपको इसमें ये चैप्टर है जो आपके उस टॉपिक से रिलेटेड है यहाँ पर, और बाकी इसके अलावा कोई गाइड वगैरह हो तो आप उसमें कुछ बचे खुचे इसमें मैटर हो वो भी आप देख सकते हैं। लेकिन समाज से जुड़ा हुआ जो टॉपिक है वो एट्थ क्लास के इस नाइन्थ चैप्टर में है, समकालीन भारतीय समाज। तो ये देखिएगा मित्रों, ये है समकालीन भारतीय समाज, नाइन्थ चैप्टर है इसका, आठवीं क्लास का। तो मित्रों मेरा ये सभी चैप्टर आपको बताने का उद्देश्य क्या है कि आप सिलेबस को बहुत डीपली और अच्छे से वाइड पढ़ें। आप शॉर्टकट का कोई चक्कर अपनाने की कोशिश नहीं करें, क्योंकि मेरा ऐसा कोई वीडियो नहीं है इन चैप्टर का जिसमें किसी ना किसी कोई, कोई आईडी से ये कमेंट नहीं आया हो कि सर ये पढ़े कि नहीं पढ़े, ये हमारे सिलेबस में है कि नहीं है। तो मेरा अलग से ये वीडियो बनाने का उद्देश्य ये है कि आपके सामने एक एक टॉपिक मैंने अच्छे से रखा है, सब बुक्स का सिलेबस जो है वो रखा है, और जो विद्यार्थी इतने टाइम से साथ साथ में नोट्स बना रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, रेगुलर पढ़ाई कर रहे हैं, उनकी कितनी शानदार और ज़बरदस्त तैयारी होगी ये वो खुद जानते हैं। और REET की जैसे कि संभावना बताई जा रही है, आपको बताया था शिक्षा मंत्री जी ने जो भी बोला है उन्होंने सितंबर का आसपास का बोला है, तो आप उसके अकॉर्डिंग जो है आप देख लीजिए कि आपके पास कितना समय बचा है, वही आप मान करके तैयारी करें। अगस्त लास्ट मान करके आप तैयारी करेंगे तो बहुत अच्छे से प्रिपरेशन कर पाएंगे। तो इसी प्रकार से रेगुलर स्टडी करते रहें। तो आज के वीडियो में इतना ही, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। जय हिंद, जय भारत।